किसान वीरो ससी काल मैं पर्गर सिंग फसला दी जानकारी तो एस वीडियो नूँ देखना फेर स्टार्ट करें जे थोड़े कोले वी मिंट दा समा है क्योंकि एक यूपील दे उच्चत का अरीदेनाल एक गल हो रही है अदार्सिकिसान सेंटर ते उस गल बाद देविच पर्गर सिंग पंजाब से बोल रहा हूं जी जी सर बोली आपके दो पड़क्त आते हैं जो साफ और साफी लाइजर कि अच्छा सार उसके रिगार्डिंग मुझे जानकारी चाहिए थी अब वसमें अंतर के आशां दोनों में हो इसके बारे जान कर जान कर जहें नहीं हा मतलब उसमें कंडेन्ट तो पठा है मेरे ऊसमें करवा जिन करवंड़ा कर ड़ाजें एंड मान को जब है उसमें लेकि साइधा आपको जानना शूंप इसको इसके बारे जानकारी में आपको चेक करके बताई धो कि बताता हम वैसे ठीके इसके बारे में कोई बताता नहीं है इसको कौन सा सप्रेग के लिए लोग नीचे इसको नीचे डलवा रहे हैं नीचे डालने का क्या फैदा है सर मिट्टी में शर्ड जो जो साफ होता है तैंस इसका उपए वैसा होता है जब हम खेटी में से पहले नर्सरी में से वह रोप निकाल लेते वरावर वर जो यह होता अपना धान, जो नरसरी में लगाया होता है, वो निकाल के, जो मेन अपना खेत होता है, it like. यह उना ने लगाने के एक दिन पहले ने लगानेके यह दीन सबूर्चराइम नगाता है। है यह कैकर में 6 किलो में इसका इसका कह दीन अफ़रा पाद फाल। जिसने मिला के मत्ती ने लिए थी जी विसमें जो पाउड़ा अता है वो दालना पड़ता है ऑपना जो पानी पर देग निकालना पड़ता है केति में जकना पर दालने के बाद पिरसे हम आपने रोपई वग जो इसे फाइदा इसा होता है सब्दी जो बीज होते है ना जहां की खेति में ते साफर होता है उसको फजूय काम करता है सताय सीobra UK ये दोनौनों खबास हो वसके एसे काम करता है था सभी सेम और पार नियुका शुक्राता है ये उसना है हुआं झाता है ते खयान के इसा prov kidding थिक सभिना कान ये और करें समय के लिए निज़ निस फारवड मत करना मैं इक को यो सोडे से शफाल मेरे एक दो ही वह सोय को जरूओत है उपनी ऐखिय挺 चोरी एक में करने आखि तो कोस्ते हैं जोट हो वहा आपका आइडी भी होगा मतलु यूपियल काम करने में यूपियल का आइडी होता है कोई बात नहीं है आपका नाम रपीट कर देना आप कौन से ओफिस में कहां पर काम करता हूँ आपको मैं वेबसेट चेंड करता हूँ आप सोड़ी सी बात करनी है आप से आप बोल रहे हैं कि इसको छे से साथ किलो डालना है ठीक है पहली बात तो यह इतना डलता नहीं है ठीक है आपको इसके डोज के बारे में नहीं पता है और दूसरी बात यह फंगी साइड है और फंगी साइड कभी वीड को नहीं मार सकता आपको भी पता है ठीक है आपने ये मेरे को गल्ट गाइड किया आपने बहुत गल्ट गाइड किया मेरे को और दूसरा इसकी एक 500 ग्राम की प्रैकिंग की प्राइस लगबग 3-400 रुपए है और 6 किलो डालूँगा तो आप सोचिए इसका प्राइस क्या होगा या सर जी मैं जानकर चेकर गरें कि वैसे ले तो मैं आपको उल्ट पर रखने को बोला हुआ ने बोल्ट पर आपने एंड पर जाके बोला है आपने तो पहली मेरे वो सारी इंफर्मेशन देदी कि ये वीड को कॉंट्रोल करता है यह कौन सा फंगी जाएड़ा जो वीड को तर वो जो बीजोत है ना उसको उगने नहीं देता तर उगने नहीं देता आपके साफ साफ इलाइजर मैंने दो प्रड़क्ट की आपसे डिटेल मांगी है क्योंकि यूज कर रहे हैं फार्मर लो ठीक है और आपने जो इनफरमेशन दी है उन प्रड़क्ट के लीफ लेटर मे कैसे कर देगा जी बता दो हमको बीवता चल जाए कैसे कर देगा तर आपकी ट्रेनिंग में मिसंदर्स्टेंडिंग है आप चेक कीजिए साफ को आप 6 किलो डलवाओंगे तो कम से कम ये 5000 का हो गया अगर 5000 में एकड़का आपका फंगी साड़ी डाल देंगे तो हम बाकी क्य आप लोगों को गाइड कर रहे हैं या मेरे को तो समझ नहीं आ रहा आप अदर्च की साथ सेंटर बना दिया अच्छी बात है लेकिन लोगों का तो यह तो बहुत गल्त बात आप इतनी गंदी इंफरमेशन दे रहे हैं वहां पे बैढ़के एसी रूम में इंफरमेशन दे इंफरमेशन दो सभी है मेरे पाग मैं तो आप से क्लियर मेरे को तो फर्क नहीं पता अभी चल इतने जूपियल के एक्सपर्ट मिले हैं वो तो यह बोलते हैं कि आपका साफी लेजर स्वाइल के लिए बना है और साफ आपका सप्रे के लिए बना है दोनों में टेक्निकल स ईतने पाणे लेड़ा है इतना है तो आपने रिजिस्टर भी सको किया नहीं है नहीं तो अब पानी में वह पुरा खेत होता है पूरा गिला होता है पराम कर पाते लिए बेसिकल ये काम क्या करता है हमारा छेत में जाके ठीक है सार्फ प्रॉपर जानकारी लेके हिए आप पेर बैठें ये बात बहुत गल्ट है जी किसान तो पहले मर चुका है किसान को तो पांच और पाइवाली चीज लेने के लिए पहले सोचना पड़ता है कि ये लूं ये पैदा करेगी ये नहीं करेगी और आप मेरे को पां आपका नंपर जो मैंने डाल किया यूपियल का ये अदर्स किसान सेंटर का नंबर है अठारा सो एक सो दो वन वन डबल नाइन यह वाला और आपके डेली मैसेज आते हैं मेरे पास और मैं तो उनको देखके जंबा होता हूं कि पड़क्त तो बेच नहीं है यार बेचो आपके कुदर्त की कुरोपी से भी आपका मैंने फंगिसये डाल दिया बान में त्रीफ होगी के मेरा धान खराग हो गया मैं कहाँ से पैसे लूगा आपको तो मिल ना पैसे आपके सबकी मत्टी तो एक जैसी नहीं ना सर यह बिल्कुल सही है आपकी बाती शेम नहीं है जिसके उसके स्टेट की हिसाब से अज जो बात पर रहे थे ना तो होल्ड पे तो है रखे के बात बाद नी की मैंने एक जान का लिए ना वोल्ड पे रहने के लिए त्यार हूं हुझे लेकर न सॉध्डयक मेरे मेरे को बैक कॉल कर लें न किधा demonstrating बस मेरे को दो मिन्ट में बस और मैं कुछ पूछने बाले नहीं हूँ ठीक इसलेगा सर्व में दो मिनट के लिए आपका कॉल लोल पर रखता हूँ रखो जो मिन्ट के लिए रखो ओके साज एक जन्माद किसानों की पहली पसंद मकरीना बंचंदूर तो पतल भरपूर हाँ दुनिया भर में फतलों को जितने म हिकार जी जो जैर Jahach, अचर लंभी समय के प्रडिक्सास के लिए दन्मिारट सर्ण आपका कॉल शेर हमारे सिनियर कारे ऑडिर को ऊज मेरे चाइए उह सिनियर के ना टर्व्षर का Lord एक नी नी सर आप मेरे को बताओ आप इसके फोन को उठाया है नाको तो आप अंसर देने के लिए बठाया है अपकी पे इतनी जप्ट वो जान करने दे सकता वह नॉर्मल बता दे भाई तू मेरे से पूछने जो पूछना भाई तूं पेस के लिए इस प्तादे पेस केल क्या है आप तू 50K है या आप तू 100K है सर्व आपका कॉल ट्रांसफर गाता है सर्व नमस्कार जी नमस्कार जी पता है किस वकर की जानकर दे सकतो आपको पता है आपको कॉल किनों ने ट्रांसफर किया है साफ और साफी लाइजर के बारे में जानकर नहीं चाहता हूं कि यह द्धान में लोग प्रयोग कर रहे हैं इसको कैसे प्रयोग करना है आपकी प्रड़क्ट है ना उप्रड़क्ट है उन्होंने मेरे को बताया इसकी क्वांटिटी एक एक एकडमें डालनी है शे से साथ किलो छे से साथ किलो हाँ जी और ये वीड को भी कंट्रोल करता है उगने से पहली कंट्रोल कर लेता है उन्होंने ये मेरे को जानकरी दिये एक मिनट ने ने चर ये रॉंग इंफरमेशन है इस तो शायद फिर उन्होंने ट्रांसवर किया रहेगा मेरे पस साफ और साफिलाइजर का मतलब प्रॉपर डोज क्या है उसका प्रॉपर एप्लिकेशन क्या है इसको यूज कैसे करना है और किस चीज के लिए काम करता है इसको मिट्टी में डालने का फैदा है और ये आप लोग मिट्टी में क्यों डाल रहे हैं इसको बराबर उसका जादा बड़ा नहीं है, मैं उसमें पहले आपको जानकर ही देता हूँ, जो सही जानकर है, साफ जो है, यह एक्टुली फंग्जी साइड है, जिसमें टेक्निकल से में साफिलाइजर में भी, परन्तु साफिलाइजर में ना सर, इसमें एंटी की जो होता है ना मतलब ना सर, इसमें दिखाया नहीं गया है, यह दो अलग अलग तरीके के, साफिलाइजर में भी आपको एना एक वेजिटेबल के लिए अलग आइंगे, और एक आपको एना वीट और राइस के लिए दो अलग अलग भी जाते हैं, मैं बात आपकी समझ गया, उसमें दो ट प्लस में नूट्रिशन्स मिलाए गए इसको ज़ड़ों में दिया जाता है है नहीं नींट्रियेशन मिलाए गए है लो दिखाइऊ तो गई दी गएंगी है अब आपको उसको जड़ों में दे रहे हैं और और पी ऐम एन ऐसा लिखा होगा है और मुद्ध साफीलाजर के बैक अब कैसे उसमें आप कैसे बैंस कर सकते हैं बतादो इरह ने को तरह मेरी बाव सचेंची अब करता हूं आप वैले इंफिर्मेशन देना को एक नाप पर यहाँ हो जयो ए पर टो सक कर सकता हूं लेकर पैकेट के ऊपर फोर्डो लगा है या नहीं लगा है यह इस बात के मुद्दा नहीं है इसमें न्यूट्रिएशन है क्या जो जड़ों में डाल रहे हैं कौन सी फंगस खतम कर देगा जी जड़ों में हम साफी लेजर डलवा रहे तो उसके बेनिफिट्स क्या है और उसमें क्या क्या मिश्टन किया गए उसकी जानकरी चीए थे आपको जी इसको जड़ों में डालने का फाइदा क्या है बात बात खतल जड़ों में जो बीमारी आती है जैसे फफवन के वज़े से जड़ोंữ discharge कर हम नियूड्रिशन खीचे नहीं जाते हैं याने कि बौदों के जड़ों में मिस्टन नाशक बीमारी रहे गी आं तो तो फफवन की देखते हैं कि हम दूप के सीजन में कभी गर्मी में हैं ना मट्टी उलट पलट करके रखते हैं कुछ 15-20 दिनों के लिए ताकि फोन की कोई बीमारी आ रहेगी तो वो खतम हो सके वो कभी-कभी खतम नहीं होती है वो वहीं रहती है वो बीमारी यह जड़ों से मुक्त हो जाए मैंनी मिट्टी से भी खतम हो के उसके लिए यह साफिलाइजर हम जड़ों में देते हैं देते हैं ठीक है तो आप अपर यह स्टा करने इस तो फिर भी उत्पादल भी बढ़ेग है तो इसकी बुवाए में ही हमको जब यूरिया देते हैं तो उसी यूरिया में इसका सही मिश्ण यानिकी प्रती एक एकड़ के लिए पांसो ग्राम यूरिया में मिलावट करके दे देना है यह आपने बताया हुआ है जो यूपिल की एड़ोटाइजिंग मनेजमेंट कम आने वाली दिनों में जैसे कि उसका मुद्धन निकलन शुरु होता है तो कि उसके बाद में पादर निकलना शुरू होता है तो उसके बाद में उसकी जड़ो को मजबूत रखने के लिए हम कोई यूरिया नहीं देते हैं ये शुरुवात में हम एक ही बार यूरिया देते हैं तीस रोज से पहले तो उसी टाइम पर ये यूरिया में हम मिला के इसके लिए देते हैं शुरुवात में क्यूंकि उस टाइम पर हम खात के साथ अगर ये दे मिलाने के लिए कि उसके साथ उस combination में यह तुरंट नहीं हो पाता है जमीन में नहीं आपका कहने का मतलब है अगर मेरे प्रोची ने डाला है और मैंने डाला नहीं है और मेरा उतपादन उससे डेड़ कम आएगा अगर मैं नहीं आएगा सर जैसे कि आप दोनों ने अगर लगाए है अगर मैं ना ना चाहिए है कम नहीं आएगा सर जैसे मैंने बता है कि आप दोनों नहीं भी लगाए दो किसाने अगर दोनों किसानों का पंथ कुइंड़ आ रहा रहा है ये और लयुख भर धो और लिए तो आपको सी इना試 में साड़िक्राय कर ले चाया है अगर आप ये साडिकर अशारश कर घ् veil अगर आप ये शोटी जे देते ये शोटी है नहीं है मैं पिछले चार्ट इसको डालना बंद कर दिया हूँ ठीक है डालता था जुमीन में अच्छा पहले से कौन से फसल में डालते था सर्थ मैं धान कॉटन और वीट की केती करता हूं जी फंजाब में धान कॉटन वेट में ये डालता था और भी बहुत कुछ डालता था तीक है लेकिन मेरा अगो पादन मेरा जाधा आ रहा है पहले से ये क्यों ओके तुमें जान सकते हुए हर साफिलाजर का इस्तेमाल करवा रहे ते लाश से तीन साल से मैं दो हीजाज तो फंदरा में बंद कर चुका हूँ ये फंदरा में डालना शुरू किया था आए और नहीं बारा में दालना शुरू किया था जी है ऑपका also p Kelly नहीं मैं ये पूछ रहो कि आपने कभी शुरुआ थे कि ये प्रोडक्स स्रल्प काफी पहले से दिया जा रहा है ये इसमें आपने बारा से पंदरा की पीचमे नि ती इस जादा आ रहा है जी उस से अच्छी क्रॉप दिख रही है उसमें कोई चीड़ा भी नहीं आ रहा है उसके नीचे कोई फंगस भी नहीं आ रही है और जितने भी यह मेरे खर्चियां यह भी बच रहे हैं उत्पादन मेरा बढ़ रहा है मतलब आजो बाजो कि जो दूसरे खर्च होते हैं सबसे बड़ी बात हो में वराइटी भी सेम लगा रहा हूं और यह में जान सकता हूं मैं को इतना जानना था कि आपका जब साफी लाजर इस्तमाल करना शुरू किया उससे पहले उत्पादन तो वह साफी लाजर डालने के बाद भी उतना उत्पादन था हां जी बिल्कुल उतना था जी अब अब यह देखो जो फार्मर ने डालना नहीं डाला है मैंने नहीं डाला जी मैं तो 2015 से इसको बंद कर दिया हूं मेरे को तो यह जानना है कि साफ और साफी लेजर दो प्रड़क्ट भी रहे हैं दोनों का टेक्निकल सेम है दोनों को आपने रिजिस्टर भी बलास्ट के लिए करवाया हुआ हुआ है ठीक है और एक एक को आप निचे दलवा रहे हो एक का एक को आप सुप्रेय में डलवा रहे हो तो मतलों का फाइदा है किया ओके नहीं आपके यहां पर आपने जैसे लाश्ट पंदरा से बंद करवा दिया है बराबर ना साफिलाइजर बिलकुल ओके ओके और दूसरी बात मैं जान सकता ह किया यहां पर कभी यू किल अधिकारी आखे गए हैं बिलकुल इन सकते हैं मैं ने मैं जानता ही घर शब कर चारी मेरे नंबर वोगरे यहां मेरे लोकल वालों के दबवाली जे हैं जो बढ़ेंदा के हैं मुपसर के हैं लेकिन वो क्लियर बिगर पाते हैं के जूपील साफ और साफी लेजर में डिपरेंस के है इसलिए मैंने दार्शिकॉन को सेंटल गाना पड़ा मेरे को पर मतलब उनोंने भी आ के कोई जानकर ही नहीं देती इसके बारे में प्रॉपरली जो आपने बताया उस इतना ही उनोंने बताया उनोंने तो मैं काम करता है आपको बेडर रहेगा कि जैसे कि यह आइस क्योंकि तीन साल हो चुके है अभी तो साफी लेजर के उपर है ना जो प्रिंट करवाया है तेक्षिक क्योंकि अभी जो मार्केट में जा रहे है पहले का प्रिंट अलग आता था बड़ाभी का प्रिंट अलग है अलग करकार के चार साफी लाइजर आते हैं जिसक्만 से क्या है की एक वेजिटेबived के लिए पूर सा रहेते हैं। बात की है बोल रहे है कि दान लगाने चे पहले आप इसको खेत में दे दो छेक लो और आपके नदीन भी नहीं पूटेंगे अब बताओ भी यह नदीन पे काम करेंगा आपको अपडेट देने के लिए ना हमारे जो यूपेल के अधिकारे ना आपके शेद्र के आपका शेद्र कुंसा पड़ता है बठेंडा पंजाब बठेंडा पंजाब क्योंकि कि सरसर एक विजिट अगर हो जाएती है तो यह आपको प्रोड़क्ट भी वहाँ पर शो करवा अभी जो पहला प्रेंट आता ता ना जैसे आपने पहले बीजिट की तो बात ही नहीं है आप सभी इंफरमिशन आपकी रगसाइड पर अप्रेंट करते हो ना हर कोई कट सकता है ना वह कोई डिकत वास नहीं है आपने जतना लिट्रेचर देना है वहाँ पी दे देते हैं लोग पढ़ा लेते हैं लेने से पहले लोग पड़ोते हैं आज और साफ जो है यह यह च्ट रिया नहीं है उसको नीचे ढालना है अपने पैडी में डालना उसको ब्लास के लिए रेकमेंड किया हुआ है आपने साफीलाइजर का पढ़ लो एक पात साफिलिजर का यह हमने पेडी के लिए यह डिया तो इसका साफिलिजर का उपयोग आपके चैट करो जी आउनलाइन चैट करो आपका ओके ओके ठीक है यूपियल के आउनलाइन वेबसाइट पर जी मैं दो अधिकारियों से बाट चाहिए आप से भी बात हो गई पहले दूसरे से उनसे भी बात हो गई आदा गंटा नगब फोन चल चुका है लेकिन अगर मेरे पुझे क्लियर नहीं होता तो यह बहुत शर्म की बात है यह आपके लिए नहीं बराबर है सर्ण में जरूर सब्सक्राइब करना है हमारे पास तो सेक्ड़े काम है यहां पर बहुत अलग अलग मतलब की एक काम में गया साथ प्रोड़क्ट के ऊपर आपको डिसक्स करना मत आप जो टाइम निकाल तो बहुत बड़ी बात है उसके लिए तो कि आपके पस तो बहुत ही सहरे मदब अलग अलग कामें भी होते हैं कि आपका तो इसमें ज्यादा यह भी नहीं होता है आपको जो प्रोड़क्ट का अगर रिजल्ट मिले आप वही डालते हो दूसरा तो नहीं डालो कि मुझे भी पता है तो यही बात मैं पहले यही बात में पहले रिपीट करके उटा जो पहले सर बात कर रहे थे कि आप 10 लोगों को गाइड कर दो अच्छे से वही दासा आपके सो को गाइड कर देंगे लेकिन आपने अपने दर्स किसान नंबर बनाया है इस पर पटा करोंगे फिर नहीं होने वाला ही इसे प्रापर गाइड़न्स होना चीए फारमर को तो यह उनका मुनाफाइक को अगर मैं करूँ तो एक जन सहोजन को बताएंगे और दूसरी बासर में इसके ओपर तुरंद अपडेट देता हूं मैं आपको मुझे थोड़ा सा सीफ समय दे दीजिए आप मेरे को मैसेज कर दीजिए कैसे भी कर दीजिए मेरे को प्रियर कर दीजिए ठीक है नहीं नहीं जरूर जो आपको क्वेशन से उसके ओपर में क्लियरंस कराऊंगा कि यह अब मतलब साफ साफी लाइजर का अलग अलग हमारी अब तो सुनो हाँ हाँ हमारी 33 मिल्ट बात हो चुकी है लेकिन अभी तक आप क्लियर निकर पाई है मतलब यह क्या होता है क्योंकि कोई भी पैटर्न जो आता है गवर्मेंट से पैटर्न होके ही आता है और का इस्तमाल जो है अभी जैसे आपने बोला कि साफी लाइजर आप जड़ों में देते हो पर हम भी जड़ों में देके हमें इतना मुनाफ़ा नहीं हो रहा है तो मैं मतलब वहां पर एक इस्यूज एक हमने चेक करवाया था तो यही अपडेट आ रहे थे क्या है तो दिक्कते कहा रही है उसके लिए कि विजिट हो नहीं बहुत ज़रूरी है तो उसके लिए में हमारे अधिकारियों से बात करके देखता हो उपर कि वोई दिकत नहीं सर कियो जबने से अधिसरे कमी उपर इ前 की आधिक आरे हैं पर अफिसरे थिए पुक्रमित उप 1500 को हमारा तो टाइम केमत नहीं है हमारा तो टाम से नहीं चाहिए थे किमत ऊए常 करें उसके आरत लिए दन्यावात आऄ और effort